मुठी में कुछ सपने लेकर, भर कर जीवों में आशाएं, दिल में है अर्मान यही, कुछ कर जाएं, कुछ कर जाएं. सूरज सतेज नहीं मुझ में, दीपक सजलता देखोगे, अपनी हद रौशन करने से, तुम मुझ को कब तक रुखोगे? मैं उस माटी का व्रिक्ष नहीं, जिसको नदियों ने सीचा है, मैं उस माटी का व्रिक्ष नहीं, जिसको नदियों ने सीचा है, बंजर माटी में पल कर मैंने, मृत्यों से जीवन खीचा है, मैं पत्थर पर लिखी इबारत हूँ, शीशे से कब तक तोड़ोगे? मिटने वाला मैं नाम नहीं, तुम मुझ को कब तक रोखोगे? तुम मुझको कब तक होगे इस जग में जितने जुल्म नहीं उतने सहने की ताकत है तानों के भी शोर में रहकर सच कहने की आदत है मैं सागर से भी गहरा हूँ मैं सागर से भी गहरा हूँ तुम कितने कंकड फेंकोगे चुन चुन कर आगे बढ़ूँगा मैं तुम मुझको कब तक रोकोगे तुम मुझ को कम तक रोखोगे जुक जुक कर सीधा ख़़ा हुआ अब फिर जुकने का शौक नहीं जुक जुक कर सीधा ख़़ा हुआ अब फिर जुकने का शौक नहीं अपने ही हाथों रचा स्वैम तुम से मिटने का खौफ नहीं तुम हालातों की भड़ी में जब जब भी मुझको जोकोगे तब तब कर सोना बनूँगा मैं तुम मुझको कब तक रोकोगे तुम मुझको कब तक रोकोगे तुम मुझको कब तक रोकोगे प्लीज इन वीडियोज को हमेशा हेटफोन का इस्तमाल करके ही देखिए जिससे आप इस वीडियो में कही गई हर बात को अपने दिल और दिमाग तक महसूस कर सके जिन्दगी में दो ही लोग आसफल होते हैं एक वो जो सोचते हैं लेकिन करते नहीं और दूसरे वो जो करते हैं पर सोचते नहीं तेरे गिरने में तेरी हार नहीं है तू इनसान है अवतार नहीं है गिर उठ चल दोड फिर भाग क्योंकि जिन्दगी संचिप्थ है इसका कोई सार नहीं है अगर जिन्दगी में कुछ पाना है तो अपने तरीके बदलो इरादे नहीं जो चाहा वो मिल जाना सफलता है और जो मिला है उसे चाहना प्रसन्नता है अगर तुमारे अंदर कुछ भी करने की इच्छा हो तो फिर इस दिन्या में कुछ भी असंभव नहीं है मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है हर पहलू जिन्दगी का इम्तिहान होता है डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिन्दगी में लडने वालों के कदमों में जहान होता है शेर आगे चलांग मारने के लिए एक कदम पीछे हटाता है इसलिए जब जिन्दगी आपको पीछे डखेलती है तो घबराई नहीं जिन्दगी आपको उची छलांग देने के लिए तैयार है जिन्दगी में आप कितनी बार हा रहे हो यो कोई माईने नहीं रखता क्योंकि आप जीतने के लिए पैदा हुए हो जिन्दगी में मुसीबत आए तो कभी घबराना मत, गिर कर उठने वाले कोई तो बाजिगर कहते हैं जिन्दगी में रिस्क लेने से कभी डरो मत, या तो जीत मिलेगी और हार भी गए तो सीख मिलेगी जिन्दगी जीने के सिर्फ दो तरीके होते हैं, सिर्फ दो तरीके जो पसंद है उसे हासिल करो, नहीं तो जो हासिल है उसे पसंद करो अरे दुनिया का डर नहीं है जो तुझे उड़ने से रोक रहा है कैट तो तु अपने ही नजरिये के पिंजडे में है अरे रास्तों को मत बदलो, रास्ते बनाओ अगर तुझे हारने से डर लगता है, तो जीतने की इच्छा कभी मत करना अगर तुम्हें एक पैंसल बनकर किसी की खुशियां नहीं लिख सकते हो तो कोशिश करो कि एक अच्छा रबर बनके किसी के गम मिटा दो अमीर इतने बनो कि आप किसी भी कीमती चीज़ को जब चाहो तब खरीच सको और कीमती इतने बनो कि इस दुन्या का अमीर से अमीर आपको खरीद ना सके डर मुझे भी लगा फासला देखकर पर मैं बढ़ता गया रास्ता देखकर खुद बखुद मेरे नजदीक आती गई मेरी मनजल मेरा होसला देखकर जिन्दगी में कभी किसी को कसूरवार ना बनाओ अच्छे लोग खुशिया लाते हैं और बुरे लोग तज़ुरबा क्यों डरें की जिन्दगी में क्या होगा हर वक्त क्यों सोचें की बुरा होगा बढ़ते रहें मनजलों की और हम कुछ ना भी मिला तो क्या तज़ुरबा नया होगा जो खो गया है उसके लिए रोया नहीं करते और जो पालिया है उसे खोया नहीं करते उनके ही सितारे चमकते हैं जो मजबूरियों का रोना रोया नहीं करते सपने और लक्ष में एक अंतर है सपने के लिए बिना मेहनत की नीन चाहिए और लक्ष के लिए बिना नीन की मेहनत इंसान कहता है कि अगर पैसा हो तो मैं कुछ करके रिखाओं और पैसा कहता है कुछ करके रिखाओ तो मैं आऊ किसमत, मुकदर, हाथों की लकीर ये सब कमजोर सोच के पिलर्स हैं जिनने अगर तुमने अपने माइंड में बैठा लिया तो फिर तुम्हारी लाइफ की इमारत कभी मजबूत नहीं बन सकती अगर हारने वाला हार ही न माने तो फिर हारने का कोई महत्व नहीं जिन्दगी में अपने तुल्ना किसी से मत करो जैसे चांद और सूरज की तुल्ना नहीं की जा सकती क्योंकि ये दोनों ही अपने अपने वक्त पर ही चमकते हैं यदि किसी काम को करने में डर लगे तो याद रखना यह डर संकेत है कि आपका काम वाकई में बहादूरी से भरा है अगर इसमें डर और रिस्क नहीं होता तो हर कोई से कर लिता खौब जिनके उचे और मस्त होते हैं इंतखान भी उनके जबरदस्त होते हैं होसले भी उनके कई बार पस्त होते हैं लेकिन जुनून में वो मदमस्त होते हैं पहाड की उचाई आपको कभी आगे बढ़ने से नहीं रोकती बलकि आपके जूते में पड़े कंकर आपको आगे बढ़ने से रोकते हैं निकाल फे को उस कंकर को सिर्फ मारी हुई मचली को पानी का बहाओ चलाती है जिस मचली में जान होती है वो अपना रास्ता खुद बनाती है अपने होसलों को ये मत बताओ कि तुमारी परेशानी कितनी बड़ी है बलकि अपनी परेशानी को बताओ कि तुमारा होसला कितना बड़ा है जब तक सिक्षा का मकसद नौकरी पाना होगा तब तक समाज में नौकर ही पैदा होंगे मालिक नहीं इसलिए बड़ा नौकर बनने से अच्छा है चोटा मालिक बन जाओ खुश रहोगे सक्सेस्फुल वो नहीं जो अपने दुश्मनों पर विजय प्राप्त करता है वलकि सक्सेस्फुल वो है जो अपने एक्षाओं पर विजय प्राप्त करता है अगर किबल इसलिए आपने अपने सपनों पर काम करना बंद कर दिया है क्योंकि किसी को लगता है कि आप उसे नहीं कर सकते तो वो आपका सपना नहीं था वो आपकी बस एक छोटी से एक्षा थी जो लोग आपको परसनली नहीं जानते उनकी बातों को भी परसनली मत लो, आगे बढ़ो और कुछ करके दिखाओ, जिन्दगी में अच्छे लोगों की तलाश मत करो, बलकि खुद अच्छे बन जाओ, आप से मिलकर शायद किसी की तलाश पूरी हो जाए, जिन्दगी में कभी भी कटना ही आए तो उदास मत होना, बस ही याद रखना कि मुश्किल रूल अच्छे एक्टर को ही दिये जाते हैं, यदि आप उन नहीं सकते तो दोड़ो, यदि आप दोड़ नहीं सकते तो चलो, यदि चल नहीं सकते तो रेंगते हुए चलो, लेकिन हमेशा, हमेशा हागे बढ़ते रहो, मोटिवेशन की आ जिह ऽचे लुब को ही दिए आप लोड़ो चलो, यदि आप मेंगते हैं, यदि अरूपने नहीं सकते तो चलो, यदि आप एक्टर को ही दो फस्तिनगेंगी यदिये विभिगी दूने करूंझे व सकते तो अप छोड़ प्टमा बवलानी तूब objective, पzeit उточ models